यूं ही नहीं मिलती राही को मंजिल, एक जुनून सा दिल में जगाना होता है। पूछा चिड़िया से कैसे बने आशियाना, चिड़िया बोली भरनी पड़ती है उड़ान बार बार, तिनका तिनका उठाना होता है। सो, विद्यार्थियों, आप सब अब थोड़ा थोड़ा पढ़ना स्टार्ट करें। ये जो वीडियो लेक्चर्स हैं इनको थोड़ा देखें, वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो को स्टॉप करके इसके नोट्स को भी बनाते हुए चलें, पढ़ते चलें, क्योंकि जितनी जल्दी आप शुरुआत करेंगे उतना ही अच्छा परिणाम आप देंगे। आज हम लोग जो डिस्कस करेंगे आव्यूह में, लेक्चर नंबर फाइव में आव्यूह का योग गुणधर्म के बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो चलो हम लोग उसी की शुरुआत करते हैं आव्यूह के योग गुणधर्म की। तो आव्यूह के योग गुणधर्म में सबसे पहले हम आपका जो पॉइंट डिस्कस करने चल रहे हैं वो है क्रम विनिमेयता। आपने क्रम विनिमेयता वगैरह के बारे में बहुत शुरुआत में पढ़ा है, इलेवेंथ में भी कई बार प्रॉपर्टी ए आई हुई है कि क्रम विनिमेयता के बारे में आप लोगों ने देखा है कि क्रम विनिमेयता होती क्या चीज़ है। कि हम लोग क्या करते हैं कि कोई भी, जैसे वास्तविक संख्याओं को आप लेते थे कि वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं, हमने ले लिया दो वास्तविक, दो धनात्मक वास्तविक संख्याएं ले ली। दो धनात्मक वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं, क्रम विनिमेय होती हैं। जैसे आप लिखते हो one plus two is equal to, इनका क्रम बदल दो तो वन प्लस टू का जो मान होगा वही टू प्लस वन का होगा। तो ये आपने वास्तविक संख्याओं के केस में बहुत शुरुआत से ही पढ़ते हुए आ रहे हो, छोटी क्लासेस से ही पढ़ते हुए आ रहे हो, लेकिन ये सब वास्तविक संख्याओं के लिए होती है, एक क्रम विनिमेय होती है। ऐसा ही केस आज हम आव्यूहों के बीच में पढ़ेंगे कि अब आव्यूह तो क्या है, एक अलग टाइप का रिप्रेजेंटेशन हो गया। तो इसमें क्या ये क्रम विनिमेयता को होल्ड करता है? हाँ, होल्ड करता है कि अगर हम दो आव्यूह ले लें और दोनों ही आव्यूह क्या हैं, वो समान क्रम के हैं, तो इतना ध्यान देना कि ए जो होंगे हमेशा अपने क्रम विनिमेयता को होल्ड करते हैं। अर्थात ए को अगर हम बी से जोड़ें, ए को पहले कर दें, बी को बाद में कर दें, और उसके बाद में बी को पहले कर दें, ए को बाद में कर दें, तो हमेशा ये दोनों क्या होते हैं, समान होते हैं। अर्थात दो आव्यूहों के मध्य जो योग संक्रिया होती है वो क्रम विनिमेयता गुणधर्म का पालन करती है। चलो आगे चलते हैं। साहचर्यता, इसको भी आप लोगों ने पढ़ लिया है। साहचर्यता के बारे में भी आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा है कि भाई इसमें हम तीन संख्याएं लेते थे। अगर वास्तविक संख्या की बात करें तो तीन संख्याएं लेते थे। जैसे मान लो तीन धनात्मक संख्याएं ले लिया, one plus two plus three की वैल्यू क्या होती थी, one plus two is plus three के बराबर होती थी।
तो आपने वास्तविक संख्याएं, तीन धनात्मक संख्याएं ले ली और उसमें आप देख रहे हो कि पहले को बाहर रख दिया और दोनों को पहले जोड़ लिया। अब इसमें देख लिया आपने, पहले दोनों को जोड़ लिया फिर लास्ट में तीसरे को जोड़ लिया, तो वैल्यू क्या होती है, केस में समान होती है। ऐसा ही आव्यूहों में भी होता है कि अगर हम तीन समान क्रम के आव्यूह लें, तीन जो है समान क्रम के आव्यूह लें, तो इतना ध्यान देना कि पहले दो आव्यूहों को जोड़ा जाए फिर उसके बाद में तीसरे आव्यूह को जोड़ा जाए, तो ये हमेशा क्या होता है, बराबर होता है आखिरी के दो आव्यूहों को जोड़ने के बाद में पहले आव्यूह के, ठीक है। तो ये साहचर्य गुणधर्म का पालन करता है, मतलब योग संक्रिया जो होती है दो तीन आव्यूहों के मध्य साहचर्य गुणधर्म का पालन करती है। चलो हम आगे बात कर लेते हैं योज्य तत्समक का। तीसरा गुणधर्म जो हमारे लिए होता है योज्य तत्समक का, इसका भी आप लोगों ने पढ़ लिया है शुरुआत में इलेवेंथ क्लास में, वास्तविक संख्याओं के लिए आप लोगों ने पढ़ा है। फिलहाल हम लोग यहाँ पर आव्यूहों के बीच में देख रहे हैं। इसमें क्या होता है कि कोई आव्यूह ले लो और उस आव्यूह में ऐसा कौन सा आव्यूह आप जोड़ते हो जिससे कि वही आव्यूह आ जाए। तो जो आव्यूह आप इसमें जोड़ जोड़ोगे किसी भी आव्यूह में, जो कि हमेशा वही आव्यूह दे दे जिसमें ये जोड़ा जाता है, तो ये समझ लेना कि जो आव्यूह आप जोड़ते हो वो आव्यूह इसका योज्य तत्समक आव्यूह कहलाएगा। तो यहाँ आपके सामने जैसे मान लो कोई आव्यूह ले लो, ए ले लो, वन टू थ्री फोर, इसमें क्या जोड़ेंगे हमेशा ए ही आ जाए। तो आप जानते हो निश्चित है कि इसमें हम शून्य आव्यूह जोड़ दें इसी क्रम का, तो हमेशा इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, वही आ जाएगी। तो वैसे भी आप जानते हो कि ए में अगर शून्य आव्यूह जोड़ें तो हमेशा क्या आता है, ए आता है। तो ए समझ लेना कि जो ये शून्य आव्यूह है, ए क्या हो गया, योज्य तत्समक आव्यूह हो गया, ठीक है, योज्य तत्समक आव्यूह हो गया किसके लिए, अपने योज्य संक्रिया के लिए आव्यूहों में, ठीक है ना। तो अपने पास शून्य आव्यूह जो हो गया, ए आव्यूह जो हो गया, एक तरह से योज्य तत्समक आव्यूह है। और ए जो है A plus O, O plus A is equal to A, ये क्या है कि यह प्रॉपर्टी होती है योज्य तत्समक गुणधर्म की, that's called the additive inverse, additive identity, sorry additive identity. आगे करते हैं योज्य प्रतिलोम। योज्य प्रतिलोम में क्या होता है कि भाई दो आव्यूहों को इस तरीके से जोड़ा जाए कि वो हमेशा क्या दे दें, हमेशा क्या होता है, शून्य आव्यूह दे दें। तो आपको मालूम है कि कोई भी दो आव्यूह हमेशा जोड़ो और उसका मान हमेशा शून्य आव्यूह हो जाए, ये तभी संभव होता है जब वो आव्यूह और उसका निगेटिव आपस में जुड़े तो हमेशा क्या होंगे, शून्य आव्यूह दे दें। तो इसका मतलब वही सेम टू सेम केस है कि कोई भी आव्यूह जो है, जैसे यहाँ पर इन्होंने लिया है कि कोई आव्यूह ए ले लिया और इसका मान लिया हमने योज्य प्रतिलोम आव्यूह जो है बी है, योज्य प्रतिलोम आव्यूह बी है, ये तभी संभव होता है कि जब ए और बी को जोड़ो क्या हो जाए, ओ आ जाए, या बी प्लस ए को जोड़ो तो शून्य आव्यूह आ जाए, अर्थात बी की वैल्यू क्या आएगी, माइनस ए के बराबर आएगी। मतलब किसी भी आव्यूह का योज्य प्रतिलोम आव्यूह हमेशा उस आव्यूह का ऋणात्मक आव्यूह होता है। तो आपको एक क्लियर समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट वाले पॉइंट की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। अगला पॉइंट जो हमारे पास में डिस्कस करने के लिए है वो है नेक्स्ट प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी नंबर पाँच, इसी आव्यूह में ही, जिसको हम बोलते हैं निरसन लॉ, निरसन नियम, कैंसिलेशन लॉ बोलते हैं अपने इंग्लिश में। ये आपके सामने निरसन नियम है। इसमें क्या होता है कि कोई भी तीन आव्यूह लेते हैं, लेकिन भाई क्रम तीनों का समान होना चाहिए। इसकी प्रॉपर्टी ये होती है कि आपके सामने जो आव्यूह लिए जाते हैं इनमें पहले शुरुआत में और दूसरे वाले बराबर के शुरुआत में समान आव्यूह होते हैं। तो अगर किसी दूसरे और तीसरे आव्यूह के साथ में आपस में जुड़ते हैं तो हमेशा B is equal to C अर्थात दूसरा बराबर तीसरा आव्यूह हो जाता है। तो इस तरीके से इसको बोलते हैं बायां निरसन नियम। इसे लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ भी बोला जाता है, इंग्लिश में लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ भी बोला जाता है। इसी प्रकार से अगर यही समान आव्यूह दाईं तरफ जुड़ता है और बी और सी दो अलग अलग आव्यूह हैं समान क्रम के, तो यहाँ पर B is equal to C भी लिख सकते हैं और इसी चीज़ को लेफ्ट राइट कैंसिलेशन लॉ बोलते हैं या दायां निरसन नियम बोलते हैं। अब हम लोग योग जो गुणधर्म था जिसको हमने आव्यूह में पढ़ा वो हमारा कंप्लीट हो गया। अब आव्यूह में हम लोग क्या पढ़ेंगे, आव्यूहों का गुणन गुणधर्म के बारे में पढ़ेंगे। आव्यूहों का गुणन गुणधर्म। तो देखो आव्यूहों का गुणन गुणधर्म क्या होता है जिसके बारे में अब हमें स्टडी करना है। आव्यूहों का गुणन गुणधर्म। तो देखो आव्यूहों का गुणन गुणधर्म क्या है, आव्यूहों का गुणन गुणधर्म क्या है भाई, इसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग। इसमें क्या होता है, सबसे पहला वही चीज़ क्रम विनिमेयता, कि भाई दो आव्यूहों को वहाँ पर योज्य योग योज्य जो संक्रिया थी वहाँ पर तो योग किया था, अब यहाँ गुणन संक्रिया है तो इसमें क्या करना है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो अगर हम मल्टीप्लाई करें तो क्या हर एक केस में A into B is equal to B into A होता है? अगर ऐसा हो जाए, अगर ऐसा हो जाएगा तो इसका मतलब ये समझ लेना क्रम विनिमेयता होल्ड होगी दो आव्यूहों के गुणन संक्रिया के अंतर्गत, दो आव्यूहों के बीच में। लेकिन ऐसा होता नहीं। अगर हम दो आव्यूह ले लें, दो आव्यूह ले लें और उन दोनों आव्यूहों में मल्टीप्लाई करें, जैसे हमने मान लिया कोई दो आव्यूह ले लिया ए ए दूसरा ए, इन दोनों का गुणा करना संभव है, बिल्कुल संभव है। तो यहाँ पर देखो कैसे करेंगे हम लोग। जैसे मान लो हमने पहला आव्यूह लिया ए वाला, गुणा किया A into B, A into इसका इसके साथ मल्टीप्लाई किया। देखो मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, इनका इनके साथ मल्टीप्लाई कर, वन इंटू वन यहाँ लिख दिया, माइनस वन इंटू टू यहाँ लिख दिया, फिर इस प्रकार इनका इनके साथ में, किसके साथ में, इनका इनका फिर वन का जीरो के साथ में, वन का साथ में यहाँ लिख दिया, फिर माइनस वन का थ्री के साथ में यहाँ लिख दिया। ये तो पहला वाला हो गया। अब इसी प्रकार से इनका इनके साथ, टू का वन के साथ में यहाँ लिख दिया, थ्री का टू के साथ में यहाँ लिख दिया, फिर टू का जीरो के साथ में यहाँ लिख दिया और थ्री का थ्री के साथ में यहाँ लिख दिया। तो इस तरीके से आपके सामने यह एक आव्यूह आ गया, ये आपके सामने एक आव्यूह आ गया जिसका मान निकलो सॉल्व करने पर इतना आ गया, मतलब माइनस वन माइनस थ्री आपके सामने देखो माइनस वन माइनस थ्री और एट नाइन आ गया। अब ए इंटू बी तो आपने निकाल लिया, अब उसके बाद बी इंटू ए निकालते हैं। अब बी इंटू ए देखो कैसे निकालेंगे, बी इंटू ए अगर निकालेंगे तो क्या आएगा, अब बी को पहले लिख दिया, ए को बाद में लिख दिया, और इनको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने के बाद में आप देख रहे हो कि इनकी वैल्यू कितनी आ गई, इनकी वैल्यू आपके सामने आ गई, इनकी वैल्यू आपके सामने आ गई one eight minus one seven. और यहाँ ए इंटू बी आपने जब किया है, ए इंटू बी जब आपने किया है तो यहाँ पर कितना है minus one minus three eight nine, यहाँ पर कितना है one minus one eight seven है। तो इसका मतलब ए इंटू बी की जो वैल्यू है वो बी इंटू ए के बराबर नहीं है। तो इसका मतलब क्या है कि जब हम दो आव्यूहों को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हमेशा क्या होता है, क्रम विनिमय गुणधर्म का पालन नहीं करता है, क्रम विनिमय गुणधर्म का पालन नहीं करता है। और एक दो एग्जाम्पल्स आप खुद अपने आप से बनाएंगे। इसी तरीके से अगर हम आगे बढ़ें, जैसे कुछ दशाओं में तो जैसे हम कुछ आव्यूह ले लेते हैं, कभी-कभी कुछ दशाओं में ए और बी को मल्टीप्लाई कर देते हैं और बी इंटू ए के बराबर आ जाता है, ए इंटू बी को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो बी इंटू ए के बराबर आ जाता है। कभी-कभी दो आव्यूहों को अगर हम मल्टीप्लाई करें ए इंटू बी तो वो बी इंटू ए के बराबर आ जाता है। लेकिन आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप लोग गुणधर्म लगा रहे हो। गुणधर्म का मतलब होता है कि कोई भी दो आव्यूह आपस में मल्टीप्लाई किए जाएं और उसके बाद में उनका रिवर्स मल्टीप्लाई किया जाए तो हर एक दशाओं में वो क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तभी वो गुणधर्म लागू होता है, अन्यथा लागू नहीं होता है। चाहे एक, एक ही आव्यूह एक ही दशा में एक कंडीशन फेल हो जाए तब भी, और सबके लिए लागू हो तब भी ये गुणधर्म लागू नहीं होगा। तो वही कंडीशन है कि मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर मान लो सबके लिए लागू हो लेकिन एक ही दशा ऐसी आ गई जिसके लिए एक कंडीशन लागू नहीं हो रही है, A B is equal to B A, तो इसका मतलब ये समझ लेना कि दो आव्यूहों के बीच में जो गुणन संक्रिया है वो क्रम विनिमय गुणधर्म का पालन नहीं करती है। तो इसका मतलब दो आव्यूहों के बीच में गुणन संक्रिया क्रम विनिमय गुणधर्म का पालन नहीं करती है। लेकिन साहचर्य केस में, साहचर्य केस में ऐसा नहीं होता। साहचर्य के केस में आप अपने आप से कर लेंगे, आप क्या होगा, तीन आव्यूह ले लेंगे ए बी सी, तीन आव्यूह ए बी सी ले लें और उन तीनों आव्यूह में ए और बी, इस तरीके से ए और बी को माने ताकि इनका मल्टीप्लिकेशन संभव हो। आपको मालूम, मैंने बताया कि इनका मल्टीप्लिकेशन कब संभव होता है, जब इनके स्तंभों की संख्या और इनके बी के पंक्तियों की संख्या क्या हो, हमेशा समान हो। तो इस तरीके से आप माने कि ए और बी का मल्टीप्लाई करना संभव हो और बी इंटू सी का अलग से मल्टीप्लाई करना संभव हो, मतलब गुणा करना संभव हो, प्रोडक्ट लेना इनका संभव हो। तो हमेशा ये ध्यान देना कि ए जो है A into B C is equal to हमेशा जो होता है A A into B into C के बराबर होता है। मतलब जो गुणन संक्रिया होती है वो तीनों आव्यूहों में साहचर्य गुणधर्म का पालन करती है, साहचर्य गुणधर्म का पालन करती है। हर एक कंडीशन में आप करके देख लेंगे इसका एग्जाम्पल्स, और अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप एक काम करेंगे, मुझे कमेंट करेंगे, मैं दोबारा इस पर एक अलग से लेक्चर आपको बता दूंगा, ठीक है ना। तो आप इसको ध्यान देंगे। अगली वाली कंडीशन पे चलेंगे हम लोग। तीस, तीसरा है तत्समक गुणधर्म। तत्समक गुणधर्म, अब भाई तत्समक गुणधर्म होता क्या चीज़ है इसके बारे में देखेंगे। तत्समक गुणधर्म क्या है, तत्समक गुणधर्म के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तत्समक गुणधर्म में क्या होता है कि हम लोग कोई, अभी हमने योग में देखा था, योग में शून्य आव्यूह जो था वही हमारा क्या था, तत्समक आव्यूह था। यहाँ पर क्या होता है, इकाई आव्यूह जो होता है वो हमारा क्या होता है, गुणन संक्रिया के अंतर्गत तत्समक अवयव कहा जाता है। जैसे मान लो ए हमने कोई एक आव्यूह ले लिया एम क्रॉस एन का, तो ये समझ लेना I M into A is equal to A is equal to A into I N, A into I N. देखो एम यहाँ पर लिया है, एम का मतलब क्या है कि एम क्रॉस एम क्रम का ये तत्समक आव्यूह है, और ए क्या है, एम क्रॉस एन का आव्यूह है। देखो इसका पंक्ति और इसका जो है स्तंभ एम क्रॉस एम का है, तो दोनों बराबर होंगे, मल्टीप्लाई करना संभव है, तो हमेशा क्या आएगा, ए आ जाएगा। इसी तरीके से A into I N, A में देखो ए में क्या है, कितना क्रम कितना है, एम क्रॉस एन है, और आई का क्रम कितना है भाई, एन क्रॉस एन है, तो इसका जो पंक्ति है इसका जो स्तंभ बराबर है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। तो इतना ध्यान देना कि तत्समक गुणधर्म में, तत्समक गुणधर्म में जो लागू तभी होता है जब तत्समक आव्यूह का को अगर हम किसी भी आव्यूह मल्टीप्लाई करें तो हमेशा जिस आव्यूह मल्टीप्लाई करें वो वैल्यू हमेशा आ जाए। तो आपके सामने जैसे a इंटू आई कर दो बराबर ए हो जाए is equal to I into A हो जाए, तो ये समझ लेना कि आई तत्समक क्या है, तत्समक आव्यूह है किसके, गुणन संक्रिया के अंतर्गत। अब आगे हम चलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं बंटनता नियम के बारे में। बंटनता नियम क्या होता है भाई, बंटनता नियम के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि बंटन नियम क्या है। बंटन नियम क्या होता है इसके बारे में जानेंगे कि बंटन नियम है क्या चीज़। बंटन नियम में क्या होता है, कोई भी तीन आव्यूह लेते हैं और ये तीनों आव्यूह इस तरीके से लेते हैं कि इनका योग व गुणन करना, इनका योग व गुणन करना संभव है, ठीक है। अगर इनका योग और गुणन करना मतलब पॉसिबल है तो ये ध्यान देना कि ए गुणन बी प्लस सी, दो आव्यूहों को जोड़ दो और तीसरे को इसमें डॉट कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, तो हमेशा ये ध्यान देना वैल्यू कितनी आती है, A into B plus A into C. इसी प्रकार से अगर ए प्लस बी पहले लिख दो और सी को बाद में लिख दो तो आप क्या लिखोगे, A C plus B C. तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर तीन आव्यूह ए बी सी ले लिया जिसका योग व गुणन क्या है, अनुकूल है या फिर उनका करना संभव है, तो हमेशा ए बंटन गुणधर्म का पालन तीनों आव्यूह करते हैं, जो कि आपके सामने ऊपर लिखा गया है। अब हम आगे चल लेते हैं। अगले वाले पॉइंट में क्या है कि अगले वाले पॉइंट में गुणात्मक प्रतिलोम की बात होती है। अगले वाले पॉइंट में हम क्या बात करते हैं, गुणात्मक प्रतिलोम की बात करते हैं। गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम में क्या होता है, गुणात्मक प्रतिलोम में क्या होता है बेटा, हम लोग आ, कोई दो आव्यूह ले लिए, जैसे मान लो ए व बी, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करें। अगर मल्टीप्लाई करें और तत्समक आव्यूह आ जाए, जैसे मतलब ए और बी दो आव्यूह ले लिया और उनको गुणा करो तो क्या आ जाए, तत्समक आव्यूह आ जाए, तो इसका मतलब ए समझ लेना कि एक आव्यूह दूसरे आव्यूह का प्रतिलोम आव्यूह कहा जाएगा, ठीक है, जिसको हम गुणात्मक प्रतिलोम भी कहते हैं, ठीक है। अगर मान लो ए आव्यूह दिया गया है, ए गिवन है, और इसमें आपने आव्यूह बी से मल्टीप्लाई कर दिया और क्या हो गया, तत्समक आव्यूह हो गया, तो इसका मतलब ए का जो प्रतिलोम आव्यूह होगा, ए का जो प्रतिलोम आव्यूह होगा वो क्या होगा, बी होगा। क्या होगा, बी होगा। ये आपको जानना है। हालांकि मैंने इसमें एक एग्जाम्पल से आपको समझाया है, यहाँ पर ध्यान दो। ए इंटू बी मल्टीप्लाई कर दिया, ए और बी इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या आ गया आपके सामने, वन जीरो जीरो वन आ गया। इसका मतलब क्या हो गया, बराबर आई आ गया ये। तो इसका मतलब ये हो गया कि बी जो है ए का क्या हो गया, प्रतिलोम आव्यूह हो गया। यहाँ पर ये भी बोल सकते हो कि ए जो है बी का प्रतिलोम है, ऐसी बात नहीं बी को ही। आगे चलते हैं, अब आते हैं शून्य का भाजक। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि एक नंबर का पूछा जाता है, शून्य के भाजक। इसमें एक एग्जांपल पूछा जा सकता है आपके सामने, इस कारण सारे बच्चे ध्यान दें। शून्य का भाजक क्या है, शून्य के भाजक में क्या होता है, दो अशून्य आव्यूहों को हम लेते हैं और उनको मल्टीप्लाई करें तो हमेशा अगर शून्य आव्यूह आ जाए तो इसका मतलब ये समझ लेना कि एक आव्यूह दूसरे का शून्य भाजक कहलाता है, ठीक है। जैसे मान लो ए हमने ले लिया यहाँ पर, ए आपके सामने हमने यहाँ पर ए इज इक्वल टू ले लिया है वन जीरो जीरो जीरो, ये शून्य आव्यूह नहीं है क्योंकि इसमें एक अवयव आ गया। यहाँ बी में भी हमने ले लिया जीरो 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 वन, यहाँ पर भी क्या है एक अवयव वन है, मतलब शून्य आव्यूह नहीं लेना है, अशून्य लेना है। कोई भी अशून्य, अशून्य का मतलब समझते हो कि यदि कोई आव्यूह ले लो जिसके सारे अवयव शून्य ना हो तो वह अशून्य आव्यूह हो गया, तो यहाँ पर हमने अशून्य आव्यूह ले लिया। अगर इन दोनों बंदों को हमने मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करने के बाद में बेटा रिजल्ट कितना आ गया, जीरो जीरो आ गया, अर्थात शून्य आव्यूह आ गया। तो इस केस में आप ये ध्यान देंगे कि दो अशून्य आव्यूह आपने मल्टीप्लाई किए, अगर शून्य आव्यूह आ गया तो इसका मतलब क्या हो गया कि एक आव्यूह दूसरे आव्यूह का शून्य भाजक कहलाएगा। तो आपके सामने हमने ये रिजल्ट दिखा दिया, आप लोगों ने देख लिया होगा। कभी कभी आपके सामने क्वेश्चन ये पूछता है कि क्वेश्चन में कि भाई ए स्क्वायर का मान ज्ञात करो, तो ए स्क्वायर की वैल्यू बेटा हमेशा होती है ए इंटू ए, मतलब किसी आव्यूह को दो बार मल्टीप्लाई कर दो तो वही ए स्क्वायर हो गया। ए क्यूब का मतलब अगर किसी ने पूछे तो भाई भाई ए स्क्वायर निकाल लो, फिर उसके बाद में ए से मल्टीप्लाई कर दो। इसी प्रकार से अगर आगे चल कर के आपके सामने कोई भी आगे चल करके आपके सामने कोई भी ए की पावर एन की वैल्यू निकालने की कोशिश करे तो इसका मतलब हो गया कि ए की पावर एन माइनस वन एक कम निकाल दो और फिर उसके बाद ऐसे मल्टीप्लाई कर दो, जो रिजल्ट आएगा वो आपके सामने क्या है, ए की पावर एन का वैल्यू मालूम हो जाएगा। तो इस तरीके से आज आप लोगों ने आव्यूहों के योग गुणधर्म के बारे में, ठीक है, और आव्यूहों के गुणन गुणधर्म के बारे में आप लोगों ने पढ़ा। अब इसको बाकायदे आप नोट्स भी तैयार कर लें, वीडियोस को धीरे धीरे शॉर्ट करके आप उसको स्टॉप करके उसके नोट्स बना लें, प्रॉपरली पढ़ें। अगर कोई डाउट्स है, कोई प्रॉब्लम्स हैं तो आप उसको दोबारा पूछ सकते हैं कमेंट में या फिर पर्सनली भी पूछ सकते हैं। तो आज के लिए हम लोग इतना ही करेंगे। धन्यवाद।